आप देख रहा है कोटेंग क्रेशन्स क्रिकेट का लेटिस न्यूस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर दिजे टीम इंडिया में पहली बार शामिल हुए सुर्यकुमार, इशान और तिवातिया तो सचिन ने इस तरह दी बदाई क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंडूल करने टी-20 टीम इंडिया में पहली बार शामिल हुए सुर्यकुमार यादव, इशान किशान और राहुतिवातिया को एक कास संदेश के साथ बदाई दी है इतना ही नहीं उन्होंने वरुन चक्रवर्थिकों भी बदाई दी है जिने आश्टेले दोरे के लिए पहले टीम में शामिल किया गया था मगर बाद में कंदे की चोट की चलते उन्हें बाहर होना पड़ा था और उनकी जगा टी नट राजन को शामिल किया गया था इस तरह इन सभी क्रिकेटरों को बदाई देते हुए तेंडुलकर ने ट्विट कर कहा टीम इंडिया में पहली बार शामिल हुए सुरिक कुमार यादव, इशान किशान और राहुतिया को तहे दिल से बदाई जबकि आश्टेले दोरे के लिए शामिल हुए वरुन चक्रवर्ति को भी बदाई जिसमें वो जा नहीं पाये थे आप सभी से कहना है कि देश के लिए क्रिकेट केलना सबसे अधिक गर्व की बात होती है आपकी सफलता के लिए मेरी दुआए हमेशा आप सभी के साथ है गवरत लभाई की इंग्लैन के किलाव T20 सीरिस के लिए BCCI ने हाल ही में 19 सदसी बारती क्रिकेट टीम का आयलान किया जिसमें सूरे कुमार यादव, इशान खिशान, वरुन चेकरवर्ती और राहुतिवातिया को पहली बार जगा मिली है वही बोनिश्विर कुमार और रिशाप पन्त ने लंबे समय बाद टीम इंडिया में वापसी की है पन्त को आश्टेल दवरे पर T20 सीरिस में जगा नहीं मिली थी लेकिन टेस्ट में बहतरी इन प्रदर्शन करने के बाद वो टीम में वापसी करने में साफल रहे जबकि दूसरी तरफ संजु सैंसन को कराप प्रदर्शन का कामियाज बुकतान पड़ा है और उन्हें टीम से बाहर का रास्ता दिका दिया गया है इसके अलावा मैंक अगरवाल और मनिश पांडे भी टीम से बाहर हो गया है जबकि रविंद्र जड़ेजा को फिटना होने के चलते टीम में जगा नहीं मिली है टीम में जस्पृत बुंगरा का भी नाम नहीं है जिने टीट्वेंटी सीरीज में आराम दिया गया है बारती टीट्वेंटी टीम इस प्रकार है टीनट राजन बोनेश्वर कुमार दीपक चाहर नहदीप साइनी और शार्दूल्था खुर ये ता अभी का न्यूस क्रिकेट का लेटेस न्यूस के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए थैंक यू फार वाचिंग